आप सभी का स्वागत है news review प्रोग्राम में। और आज हम जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं वो है What is Kavach technology. आप लोगों को पता होगा अभी बालेश्वर में एक ट्रेन हादसा हुआ है और उसके बाद kavach technology चर्चा में आई है। तो जान लेते हैं क्या है kavach technology. Railway का कवच प्रोटेक्शन सिस्टम क्या है। कवच एक ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम जिसे भारतीय रेलवे ने RDSO research design and standard organisation के जरिए विकसित किया है। इस सिस्टम पर रेलवे ने साल 2012 में काम करना शुरू किया था। उस वक्त इस प्रोजेक्ट का नाम train collision avoidance system TCAS था। इस सिस्टम को विकसित करने के पीछे भारतीय रेलवे का उद्देश्य जीरो एक्सीडेंट का लक्ष्य हासिल करना था। इसका पहला ट्रायल साल 2016 में किया गया था। अब हम बात कर लेते हैं कैसे काम करता है kavach system. यह सिस्टम कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का एक सिस्टम है। इसमें रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइसेस को train, track, railway signal system और हर स्टेशन पर एक किलोमीटर की दूरी पर इंस्टॉल किया जाता है। यह सिस्टम दूसरे कंपोनेंट्स से अल्ट्रा हाई रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिए कम्युनिकेट करता है। जैसे ही कोई लोको पायलट किसी सिग्नल को जंप करता है तो कवच एक्टिवेट हो जाता है। इसके बाद सिस्टम लोको पायलट को अलर्ट करता है और फिर ट्रेन के ब्रेक्स का कंट्रोल हासिल कर लेता है। जैसे ही सिस्टम को पता चलता है कि ट्रैक पर दूसरी ट्रेन आ रही है तो वो पहली ट्रेन के मूवमेंट को रोक देता है। सिस्टम लगातार ट्रेन की मूवमेंट को मॉनिटर करता है और इसके सिग्नल भेजता रहता है और ये सिग्नल एसओएस मैसेज के द्वारा भेजे जाते हैं। अगर इस प्रक्रिया को आसान भाषा में समझें तो इस टेक्नोलॉजी की वजह से जैसे ही दो ट्रेन एक ही ट्रैक पर आ जाती हैं तो एक निश्चित दूरी पर सिस्टम दोनों ट्रेनों को रोक देता है। तो ये थी जानकारी kavach system के बारे में। Thank you.